Locus of mid point of chords of the parabola that passes through the point 3a comma a is. अब एक बात बताइए, किसी कॉर्ड का यदि मुझे मिड पॉइंट चाहिए, मिड पॉइंट गिवन हो, जिसका लोकस ये पूछ रहा है h कॉमा के, पहली बात की इसका इक्वेशन जो होता है वो होता है t बराबर एस वन, सही जा रहा है। यदि ये t बराबर एस वन होता है तो t equal to h comma k को लेके मानिए तो बताइए क्या बन जाएगा, y into k minus four a x के जगह पे क्या होगा, x plus h by two, सही जा रहा है। T बराबर एस वन, एस वन करूंगा तो क्या आएगा, k square minus four a h, सही जा रहा। अब मुझे लेकिन रिलेशन किसमें चाहिए होता है, लोकस है तो h और k में, तो उन्होंने दिया है कि ये पास हो रहा है थ्री ए कॉमा ए से, मतलब x के जगह पे थ्री ए रख दीजिए और y के जगह पे a रख दीजिए, रख देते हैं। ये बताइए क्या बन गया, k a minus two a हो गया ये, और यहाँ पे x प्लस एच, x के जगह पे क्या रख देंगे, थ्री ए प्लस एच बराबर क्या हो गया भाई, इधर तो कोई चेंज नहीं होगा, k square minus four a h. Last में क्या करते हैं, k के जगह पे y रख देते हैं और h के जगह पे x रख देते हैं, तो देखिए ये क्या कन्वर्ट हो जाएगा, कन्वर्ट हो जाएगा a y minus two a three a plus x is equal to y square minus four a x. सही, थोड़ा सा सिंप्लीफाई कर देंगे तो वाई स्क्वायर इधर रहने दीजिए, y square minus a y, यहां माइनस फोर ए एक्स है और यहाँ पे माइनस टू ए एक्स है, इधर आएगा तो वो हो जाएगा माइनस टू ए एक्स, यहां से आएगा माइनस सिक्स ए स्क्वायर तो वो plus six a square equal to zero. किस ऑप्शन में, y square minus a y, y square minus a y minus two a x minus, अच्छा इसमें डी में, which is the required answer. ठीक है, तो किसी चीज का मिड पॉइंट दिया हो और उसका कॉर्ड का इक्वेशन चाहिए तो वो क्या होता है, t बराबर एस वन, टी बराबर एस वन लिख दिया, फिर से वो खुद ही बोल रहा है कि ये पॉइंट उससे पास करेगा, सेटिस्फाई कर देंगे, एच कॉमा के में रिलेशन आ गया। लास्ट में क्या करना होता है, एच के जगह पे एक्स और के के जगह पे वाई, आंसर। ठीक है।